तो दोस्तों इंडिया में जितने भी लोग टिकटॉक नाम की बीमारी को साफ करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपने कल के मेरे एक वीडियो में देखा था, जहां पे मैंने आपको बताया था कि faizal siddiqui, जो कि AamirSiddiqui के भाई है, faizal siddiqui ने एक टिकटॉक पर वीडियो डाला था जहाँ पे वो एसिड अटैक को प्रमोट कर रहे थे, जिसके बाद दोस्तों उनका वो वीडियो टिकटॉक से हटा दिया गया था। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि आपके लिए आज एक और बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि faizal siddiqui का टिकटॉक अकाउंट पूरी तरह से हो चुका है बैंड, और इसकी खुशखबरी हमें दी है राष्ट्रीय महिला आयोग अध्यक्ष रेखा शर्मा जी ने। इन्होंने ट्विटर पर बताया है कि faizal siddiqui का अकाउंट परमानेंट बैन कर दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों उन्होंने बताया है कि यहाँ पे जितने भी गवर्नमेंट है वो भी लगी हुई है इस कोशिश में कि इंडिया में टिकटॉक को पूरी तरह से बैन कर दिया जाए। तो दोस्तों यहाँ पे carryminati और मीमर्स की एक बड़ी जीत हुई है, क्योंकि carryminati का तो सिर्फ यूट्यूब से एक वीडियो डिलीट हुआ था, लेकिन carryminati के फैंस ने यहाँ पे faizal siddiqui का पूरी तरह से अकाउंट डिलीट करवा दिया। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि carryminati के फैंस और मीमर्स की वजह से ही यहाँ पे जो टिकटॉक की रेटिंग है वो काफ़ी नीचे गिर चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि 16 तारीख तक टिकटॉक की प्ले स्टोर पर रेटिंग थी 4.5 स्टार, वही 17 तारीख को 3.8 स्टार हो गई थी और 18 तारीख को इसकी रेटिंग 3.2 स्टार रही थी। लेकिन दोस्तों आज यानी कि जब तक मैं इस वीडियो को बना रहा हूं तब तक टिकटॉक की स्टार रेटिंग हो चुकी है 2 स्टार। यानी कि दोस्तों आप देख सकते हो कि टिकटॉक प्ले स्टोर पर किस तरह से नीचे गिरता जा रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि यहाँ पे गवर्नमेंट इंडिया की पूरी तरह से टिकटॉक को बैन कर दे। हालांकि दोस्तों एक उम्मीद की किरण जगी है कि टिकटॉक इंडिया में बैन हो सकता है, क्योंकि दोस्तों हमारे इंडिया के एक्टर और एक पॉलिटिशियन बाबू राव यानी कि परेश रावल सर ने भी आज ट्विटर पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि बैन टिकटॉक, जिसका आप स्क्रीनशॉट इस वीडियो में देख सकते हो। तो दोस्तों अब उम्मीद करते हैं कि आने वाले 1 से 2 हफ्तों के अंदर टिकटॉक इंडिया में पूरी तरह से बैन हो जाए। वैसे दोस्तों आपका क्या कहना है, क्या टिकटॉक को पूरी तरह से इंडिया में बैन करना चाहिए या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप।